Hello super investors KPI green energy जो कि कुछ दिनों से फिर से स्ट्रेंथ दिखा रहा है। शेयर काफ़ी गिर चुका था और बॉटम आउट हो चुका था। और मैंने आपको बताया भी था कि मेक और ब्रेक लेवल पर है, डू और डाई लेवल पर है। बट अच्छा ये हुआ कि वो लेवल से शेयर बाउंस बैक कर गया और अभी seven hundred and ninety three rupees पर पहुँच चुका है। हालाँकि 52 वीक हाई 1120 रुपीज़ काफ़ी दूर है अभी भी, बट पॉजिटिव बात यह है कि शेयर अभी 200 डेज मूविंग एवरेज को क्रॉस कर चुका है, जो कि 785 रुपीज़ पर था, उसको क्रॉस करके ऊपर सस्टेन कर चुका है। आज मार्केट में इतनी ज़्यादा गिरावट का माहौल था, उसके बावजूद भी शेयर गिरा नहीं, उल्टा three three point thirty percent से प्लस में क्लोज हुआ है। मतलब शेयर अभी स्ट्रेंथ दिखाना फिर से शुरू कर चुका है। इसका नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस है 50 डेज मूविंग एवरेज 810 रुपीज़ है, उसको क्रॉस करेगा तो वो भी एक बड़ा हर्डल शेयर क्रॉस कर चुका होगा। और एक पॉजिटिव बात यह है कि शेयर पहले एस एम स्टेज फोर में था, फिर थ्री में आया, फिर टू में आया, अभी एस एम स्टेज वन में है। और ये भी एक पॉसिबिलिटी है कि इसमें अपर सर्किट इसलिए भी लगा नहीं रहे हैं क्योंकि अगर अपर सर्किट में गया तो एस एम स्टेज के बाहर नहीं आएगा। एक बार S M S M list से बाहर निकल गया तो सर्किट लिमिट भी हो सकता है इसकी फिर से बढ़ जाए फाइव परसेंट जो अभी, तो उसके बाद काफ़ी आसान हो जाएगा इसको रिकवर करना। तो के पी आई Energy में अभी थोड़ा सा हो सकता है कि पॉजिटिविटी आए। आप वॉच लिस्ट में रखिए और जो लोग ऊँचे रेट में फंसे हुए हैं वो अभी देख सकते हैं कि धीरे धीरे शेयर रिकवर हो रहा है। और अभी जो बोनस का रिकॉर्ड डेट भी कभी न कभी डिक्लेयर होगा, वो डिक्लेयर होते बराबर भी और भी तेज़ी बन सकती है और शेयर जल्दी ही 52 वीक का बीस हाई को भी क्रॉस करने की कोशिश कर सकता है। तो आप के पी आई Energy को अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। Thank you friends.
मैं तो पूछना था भाभी ने। ये सब मना कर दिया। सब मना कर दिया। तो बोलता कोई।